आ जाएगा Term 1 का। पास हो जाएंगे, यही बहुत है। क्या है भाई, ऐसा क्यों भाई? हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका अपने चैनल पर स्वागत है। देखिए, english लैंग्वेज और लिटरेचर जो class 10 का पेपर जो आया है उसका यहाँ हम सोल्यूशन बता रहे हैं। लेकिन ये याद रखिएगा, अक्सर क्या बच्चे करते हैं कि वो आंसर मिलाने लगते हैं लेकिन वो कोड को नहीं देखते हैं। तो मैं यहाँ कोड बता रहा हूँ जीरो जीरो टू टू चार, यानी सेट 4 का आंसर की बता रहा हूँ। तो स्टूडेंट पूरी तरह से वीडियो साथ बने रहे और देखिए पूरी आंसर की किस प्रकार से इसका क्या सोल्यूशन होगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर, जब ये देखिए ये इंस्ट्रक्शन था और यहाँ अगर आप देखते हैं तो एक पैराग्राफ दिया हुआ था, जिस पैराग्राफ को देकर आपको किसी भी 8 क्वेश्चन का आंसर देना था। ये हम पूरा पढ़ेंगे नहीं क्योंकि आपके पास आंसर देना है, सिर्फ क्वेश्चन आपके पास खुद उपलब्ध होगा। सो स्टूडेंट्स, और हम लोग चलते हैं आंसर की ओर। तो चलिए, इसका आंसर इस पेज में नहीं है, नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं। ये हमारा नेक्स्ट पेज है। पूरा पैराग्राफ जब पढ़िएगा तो इसका सही आंसर है, मैं सिर्फ आंसर की ओर मेंशन करूंगा, इसका सही आंसर है सी, यानी 1 का सी होगा। 2 का थोड़ा सा ये आर्टिकल डिस्क्रिप्शन है, पूरी तरह से यहाँ पर फर्क पड़ता है, हर बच्चों का हर लोगों का अलग अलग सोच होता है। इस हिसाब से इसका जो आंसर की के बारे में मैं बाद में आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। जब तक फिर आगे पढ़ता हूँ question number 3। So student, question number 3 की अगर आप देखेंगे तो 3 का आंसर है ए, 3 का आंसर ए, ठीक है, 3 का आंसर ए मारेंगे। 4 की ओर आप जाएंगे तो क्वेश्चन नंबर जो 4 है उसको अगर आप देखिए, क्वेश्चन नंबर 4 का क्या आंसर है, 4 का आंसर है बी, 4 का बी, 5 का सी, 5 का सी, 5 के लिए आप जाएंगे तो वो आंसर है सी, ठीक है। 6 का डी, 6 का आंसर होगा डी, 6 के लिए अगर आप बात करेंगे तो उसका आंसर है डी। 7 का ए, 7 का ए, ठीक है, 7 का आंसर ए। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, तो जल्दी जल्दी आपको बता दे रहा हूँ। 7 का ए, 8 के लिए फिर हम नेक्स्ट पेज में आएंगे और यह है पेज है आपका 8। 8 के लिए आइएगा तो उसका आंसर है बी। 9 के लिए आइएगा तो सी, 9 का आपका आंसर है वो है सी। 10 का आंसर आप कहिएगा तो 10 का आंसर है ए, 10 का आंसर है आपका ए, ठीक है। अब 11 की बात करते हैं, जो आंसर 11 का आप देखिएगा उसके लिए पैराग्राफ था, पैराग्राफ के बाद आपको यहाँ पर इसका आंसर मिलेगा। 11 का आंसर है बी, 12 का भी आंसर है बी, ये देखिए 12 का भी आंसर बी, 11 का भी और आंसर है आपका बी, ठीक है। अब आगे हम बढ़ते हैं 13 नंबर, क्वेश्चन नंबर 13।
क्वेश्चन नंबर तेरह के लिए अगला पैराग्राफ, अगला पेज को हम देख रहे हैं। हर देखिए ये पेज यहाँ है, तेरह नंबर का आंसर है ए, चौदह का सी, तेरह का ए, चौदह के लिए हमें नीचे आना होगा और इसका आंसर है सी, ठीक है। पंद्रह का ए, पंद्रह का ए, पंद्रह के लिए ए, सोलह का सी, सोलह का सी, सोलह का आपका सी हो गया। चलिए सोलह सी हो गया। नेक्स्ट पेज सत्रह नंबर हमारे पास क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखेंगे तो सत्रह का डी, अठारह का बी, अठारह का आपका आंसर होगा वो होगा बी, उन्नीस का ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस का ए, यहाँ फिलअप है, अब ग्रामर सेशन शुरू हो जाता है, तो उन्नीस का आपका बी होगा, कुड होगा। चलिए उन्नीस के बाद अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम आते हैं, वो है बीस नंबर, बीस नंबर का बी, ठीक है, हैज़ बीन बिलीव्ड, लिविंग है सॉरी। उसके बाद बाईस तेईस की बात करते हैं, इक्कीस बाईस तेईस, तो इक्कीस का ए, बाईस का भी ए और तेईस का डी। चलिए ए ए और लास्ट इसका जो है वो ऑप्शन यहाँ तेईस वाले के लिए अगर करेंगे तो वो ऑप्शन है डी, और चौबीस वाले के लिए आंसर है ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगर आप बात करेंगे चौबीस के बाद अब अगर आप बात कीजिए तो आंसर हम पच्चीस नंबर पे जा रहे हैं। पैराग्राफ छोटा सा है, उसको पढ़ के देना अरुण नियर the gate, इसके हिसाब से तो पच्चीस का आंसर है वो है डी। छब्बीस का थोड़ा सा यहाँ पर ये इसका जो आंसर होगा वो सी होगा, चलिए सी होगा। सत्ताईस का बी होगा, क्या होगा सत्ताईस का बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन को हम आगे बढ़ाते हैं। सत्ताईस के बाद अब हमारे पास जो है वो है अट्ठाईस, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का जहाँ पर हमें आ रहा है उसका आंसर है डी, इसको सीरीज समझा दिएगा, यानी F C E D A B आएगा, ठीक है, ये होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, उनतीस और तीस की बात करते हैं। उनतीस का जो होगा वो होगा आपका डी, हम्म, और उनतीस का डी और तीस का बी। चलिए आगे बढ़ते हैं और इस हिसाब से तीस आपका कंप्लीट हो गया है। अब आप हम आएंगे लिटरेचर पेपर में, यहाँ भी एक छोटी सी दिया हुआ है, इसके बारे में देखिए बहुत कल हम लोग देखे थे, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर देख लिए होंगे तो इसमें से भी बहुत सा क्वेश्चन आया है। हम्म, तो हम बात कर रहे हैं थर्टी वन, थर्टी वन का सी, थर्टी टू का ए, उसके बाद आगे बढ़िए थर्टी टू हो गया यहाँ पर, और यहाँ से आप आइएगा तो मैं थर्टी थ्री और थर्टी फोर से शुरू करता हूँ। थर्टी थ्री का सी, थर्टी फोर का ए, थर्टी फाइव का सी। फिर आगे बढ़ते हैं और आगे हम देखते हैं कोई यह फिर एक है। अब यहाँ पर आइएगा तो थर्टी सिक्स मिलेगा, तो थर्टी सिक्स का ए, थर्टी सेवन का बी, ठीक है। थर्टी सेवन के बाद थर्टी एट और थर्टी नाइन के लिए आइए तो थर्टी एट का बी, हम्म, थर्टी नाइन का डी, ठीक है। यहाँ तक तो आपका हो गया। उसके बाद थर्टी नाइन के बाद नेक्स्ट पेज आते हैं तो नेक्स्ट पेज में आपको मिलेगा, थोड़ा सा से करते हैं ताकि जल्दी जल्दी हो जाएगा। फोर्टी का डी, हम्म, फोर्टी वन का बी, फोर्टी वन का बी, है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हमारा फोर्टी टू में आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का डी, फोर्टी थ्री का ए, फोर्टी फोर का ऑल्सो डी और फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव का डी, ठीक है। फोर्टी फाइव हो गया। अब हम पढ़ेंगे फोर्टी सिक्स की ओर। फोर्टी सिक्स का देखिए यहाँ से मैं पैराग्राफ है, मैं forty six, forty seven, forty six का डी, फोर्टी सेवन का ऑल्सो डी, फोर्टी एट का सी। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ से हम पहुँच गए फोर्टी नाइन में, तो फोर्टी नाइन का बी, फोर्टी नाइन का बी, फिफ्टी का ऑल्सो बी, फिफ्टी वन का आपका होगा वो सी होगा हैप्पी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अब आपका फिफ्टी टू, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू का बी, चलिए ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है fifty three, fifty four, fifty three का इसको मिटाइए, फिफ्टी थ्री का बी और फिफ्टी फोर का सी, ठीक है। सॉरी यहाँ सी लग गया है तो आंसर होगा सी, ये होगा, ठीक है ना, सी। और फिफ्टी फाइव का डी, फिफ्टी फाइव का डी, फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स का बी, ठीक है। यहाँ के बाद अगर आएंगे तो अब आ गया आप लास्ट पेज में जो हमारा क्वेश्चन ख़त्म करेगा। फिफ्टी सेवन का, सॉरी सेवन का सी है ना, ये हो गया हमारे पास। उसके बाद फिफ्टी एट, फिफ्टी एट का डी, फिफ्टी नाइन का, फिफ्टी नाइन के लिए आइएगा तो वो हो गया मेरा फिफ्टी नाइन का सी और सिक्सटी का होगा डी। सो स्टूडेंट्स आप लोग सब मिला लीजिए और साथ साथ ये भी बताएं कि आपका कितना मार्क्स एग्जामिनेशन में आ रहा है। So students best of luck for your results. जय हिंद।